नमस्कार दोस्तों, Target High में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, एम्स के द्वारा एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। सेंट्रल गवर्नमेंट से दोस्तों भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल के भर्ती विज्ञापन है। भर्ती विज्ञापन दोस्तों प्रोजेक्ट बेसिस पे आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दी जाएगी और भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। बात करें पोस्ट की तो इसमें रिसर्च असिस्टेंट, साथ में lab technician, data entry operator और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए भी इसमें पोस्ट शामिल किया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में आप हमारे Telegram channel और Whatsapp Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप Telegram channel पर जुड़ जाएँ। दोस्तों हमारे द्वारा जितने भी भर्ती विज्ञापन वैकेंसी की जानकारी दी जाती है वो सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिल जाएगा। तो अभी ज्वाइन हो जाए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। बात करें भर्ती विज्ञापन की तो All India Institute of Medical Science Patna से भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। तेरह एक दो हज़ार चौबीस, तेरह जनवरी को भर्ती विज्ञापन पब्लिश हुआ है। और भर्ती विज्ञापन दोस्तों प्रोजेक्ट बेसिस पे है, रिसर्च प्रोजेक्ट के बेसिस पे आपकी इसमें पोस्टिंग होगी, टेम्परेरी बेसिस पे। बात कर लेते हैं पोस्ट की तो नेम ऑफ the post में देख सकते हैं पहला जो पोस्ट है रिसर्च असिस्टेंट के लिए है, नंबर ऑफ पोस्ट एक शामिल है। एज लिमिट थर्टी इयर्स आपको दिया जा रहा है और लोकेशन एम्स पटना में आपको पोस्टिंग दी जाएगी। बारह महीने के लिए दोस्तों आपको इसमें पोस्टिंग मिलने वाली है। थर्टी फाइव थाउजेंड आपको फिक्स इसमें सैलरी दी जाएगी। और बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की तो ग्रेजुएट कंप्लीट होना चाहिए। आपके पास बीएससी या बीटेक कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको दोस्तों इसमें सब्जेक्ट बताया जा रहा है जूलॉजी, बायोकेमिस्ट्री या मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। यदि आपके पास बीएमएलटी कंप्लीट है तो आप रिसर्च असिस्टेंट के पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे बीएमएलटी वाले कैंडिडेट। और दोस्तों आप यदि पोस्ट ग्रेजुएट आपके पास कंप्लीट है, मास्टर डिग्री मॉलिक्यूलर बायोलॉजी वाले हैं और जेनेटिक्स से यदि आपके पास मास्टर डिग्री है तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों इसमें आपको बताया गया सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो date and time for written test, आपका रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा, will be publish on the AIIMS website. Patna के ऑफिशियल वेबसाइट में दोस्तों आपको इसकी जानकारी मिलेगी। अभी हम पोस्ट की बात कर लेते हैं तो लैब टेक्नीशियन थर्ड के लिए रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट दो शामिल है, थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है। साथ में दोस्तों इस भर्ती विज्ञापन में जितने भी पोस्ट हैं सभी के लिए एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है, तो उसके बारे में भी मैं बात करेंगे आगे। आप लास्ट तक वीडियो वीडियो जरूर देखिएगा। और लोकेशन ऑफ पोजीशन, आपका जो पोस्टिंग होगा एम्स पटना में ही होगा। दो पोस्ट हैं लैब टेक्नीशियन के लिए, ट्वेल्व मंथ के लिए आपको पोस्टिंग दी जाएगी। सैलरी की बात करें तो इसमें आपकी जो सैलरी है ट्वेंटी थाउजेंड सैलरी प्लस अठारह परसेंट आपको एच आर ए भी दिया जाएगा। और क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपके पास B S C medical laboratory technology B M L T आपका कंप्लीट होना चाहिए, या फिर आपके पास क्लास ट्वेल्थ पास हैं और साइंस स्ट्रीम के साथ और आपके पास दो साल का डिप्लोमा है, डीएमएलटी का कोर्स दोस्तों आप कंप्लीट किए तो भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। Lab Technician के पोस्ट में डिग्री वाले कैंडिडेट और जिनके पास डिप्लोमा है वो भी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, डीएमएलटी और बीएमएलटी वाले दोनों कैंडिडेट। और दोस्तों जिनके पास वन ईयर का डीएमएलटी विथ टू इयर्स के लेबोरेटरी एक्सपीरियंस के साथ हैं वो भी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो यदि जिनके पास सर्टिफिकेट कोर्स है वो भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। और इंटरव्यू का डेट टाइमिंग आपको बताया जाएगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए दोस्तों बात कर लेते हैं तो एक ही पोस्ट है, थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है। पटना में ही आपको पोस्टिंग दी जाएगी बारह महीने के लिए और ट्वेंटी थाउजेंड फिक्स आपको सैलरी मिलेगी डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। क्वालिफिकेशन में आपके पास ग्रेजुएट कंप्लीट होना चाहिए, साथ में आपके पास इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर का टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना भी ज़रूरी है। और इसके लिए आपको ये बता दिया गया है कितना आपका इसमें स्पीड के लिए बताया गया है। इसमें बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो जितने भी इसमें पोस्ट हैं सभी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस सेम रहने वाला है। रिटर्न और इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा। और इसमें दोस्तों मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए भी पोस्ट शामिल किया गया है, एक ही पोस्ट है, थर्टी इयर्स आपको एज लिमिट दिया गया है। सभी के लिए सेम ड्यूरेशन है, बारह महीने के लिए पोस्टिंग दी जाएगी। सैलरी MTS के लिए अठारह हज़ार रुपये आपको फिक्स सैलरी मिलने वाली है। हाई स्कूल आपका कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और इसमें बात कर लेते हैं दोस्तों आपका आप इसमें अप्लाई कैसे कर पाएंगे, तो how to apply में आपको बताया गया है, all interested candidate should submit the filled application form the prescribed format, all original certificate, educational qualification, experience certificate along with passport size photo and set of self attested copy of all document by email. तो दोस्तों आपको ईमेल के थ्रू आवेदन करना होगा, ये आपको ईमेल आईडी दिया जा रहा है और आपको एप्लीकेशन फॉर्मेट भी दिया जा रहा है। एप्लीकेशन फॉर्मेट को फिल करके पीडीएफ फॉर्म में दोस्तों आपको अपना आवेदन सेंड करना होगा, साथ में उसमें रिलेटेड डॉक्यूमेंट भी अटैच करके सेंड करना होगा। डॉक्यूमेंट आपको बता दिया गया है, इसमें सारी चीज़ें बताया गया है। आपको क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जितने भी डॉक्यूमेंट है जिस बेस पे आप अप्लाई करोगे, डिग्री, डिप्लोमा, साथ में टेंथ ट्वेल्थ और अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, वो सारी चीज़ें आपको अटैच करके सेंड करना होगा। ये आप, आपको ईमेल आईडी दिया जा रहा है इस ईमेल आईडी में। और इसके लिए आपको टाइमिंग भी बता दिया है, within fifteen days from the date of publication advertisement. तो जिस दिन भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया था उसके पंद्रह दिन के अंदर आपको अपना आवेदन जमा कर देना। तेरह जनवरी को भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया था, आपको पंद्रह दिन का समय दिया जा रहा है। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर इसमें आवेदन करें। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली, आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। और ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है, पीडीएफ आप हमारे Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं और इसको फिल करके साथ में इसमें रिलेटेड डॉक्यूमेंट अटैच करके आपको सेंड करना होगा ईमेल के थ्रू। और सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको इसमें बताया गया है।
मोड ऑफ सिलेक्शन में देख सकते हैं थर्ड नंबर पे रिटन एग्जामिनेशन एमसीक्यू आपका एग्जाम होगा एमसीक्यू के बेस पे, और 80 क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा 80 मार्क का, साथ में 20 नंबर का आपका वाइवा होने वाला है। तो रिटन और इंटरव्यू दोनों होगा आपका, और एम्स पटना में ही आपका ये सारी चीज़ें इंटरव्यू या एग्ज़ाम होने वाला है, इसकी जानकारी आपको बताई जाएगी। इसमें आपको बता दिया गया है एग्ज़ाम के लिए। तो फोर्थ नंबर पे देख सकते हैं date and schedule of written and viva examination will be publish on the AIIMS Patna website. तो आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट में इसकी जानकारी मिलेगी। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। अगर आप इसमें अप्लाई करेंगे तो आपको रेगुलर चेक करना होगा और इसमें आपको बता दिया जाएगा कब आपका एग्ज़ाम है। और इसमें एक चीज़ एज रिलैक्सेशन के लिए आपको बताया गया है, तो आप देख लीजिएगा कैटेगरी वाइज आपको इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। और दोस्तों इसमें लीव के लिए भी जानकारी बताई गई है, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें बता दिया गया है, आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। और सेंटर की ये जॉब रहने वाली, आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दी जाएगी। पीडीएफ के लिए दोस्तों आप Telegram channel पे जुड़ जाएं, आपको वहां से नोटिफिकेशन का पीडीएफ और एप्लीकेशन का फॉर्मेट दोनों आप वहां से इजी तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे। आपको Telegram channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.